जो आज जनसंख्या बढ़ रही है उसका मैं तो मुख्य कारण मानता हूँ किसको? कांग्रेस को। बिना सोचे समझे इस देश के अंदर अपनी जनसंख्या को बढ़ाते जा रहे हो। आखिर आप चाहते हो क्या उस देश के अंदर? जनसंख्या बढ़ा के भुखमरी आप लाना चाहते हो, देश में महंगाई आप लाना चाहते हो।
अपने आप को देखो ना, बाहर कंट्री क्यों देख रहे हो, अपने आप को देखो।
अरे एक मिनट रुक जाओ, अरे रुक जाओ। एक मुस्लिम ने एक मुस्लिम को मारा, वाई क्यों मारा? मुस्लिम ने और औरत को, बच्चों को ऐसे भून दिया जैसे गाजर मूली की तरह। मेरी वाइफ ने पूरा खाना पलट दिया उस तरह, मेरी सारी थाली खराब हो गई।
पाँच सौ साल हमने वेट क्यों कर लिया अगर इतना अच्छा मुसलमान है? कटरा नील के अंदर बहुत सारे अब हो गए मुस्लिम। छोटी सी बातों पे चक्कू निकल आते हैं। अगर इतना ही भाईचारा है तो चक्कू क्यों निकल आते हैं? सारे व्यापारी डरे हुए कटरा नील के अंदर। जो गाय को खाता हो वो भाई होगा।
कई ऐसे मुस्लिम बहुल क्षेत्र है जहाँ पे Hindu अपने मकान पे बोर्ड लगा दे रहे हैं कि भैया ये मकान बिकाऊ है। क्यों लिख रहे हैं? यानी उनको खतरा महसूस हो रहा है तभी तो लिख रहे हैं। पहले पारसियों का देश था ना ईरान, आज मुस्लिमों का देश बन गया है। वैसा ये भी देश बन जाएगा अगर मोदी सरकार नहीं आई तो।
भारत में भैया एक रिपोर्ट आई है 2015 तक का जो रिपोर्ट है उस हिसाब से हिंदुओं की संख्या जो है देश में 8 प्रतिशत तकरीबन कम हो गई है, वही मुसलमानों की 5 प्रतिशत के आसपास जो है संख्या बढ़ रही है। हिंदुओं की घटती संख्या, मुस्लिमों की बढ़ती जनसंख्या, क्या हिंदुओं के लिए, भारत देश के लिए कोई एक खतरनाक संकेत?
बिल्कुल चिंता का विषय है ये, बिल्कुल चिंता का विषय है।
ये चिंता का विषय है।
आप देखोगे कि जब इनकी जनसंख्या कम थी, जब ये हमेशा आ भी रहे, चाहे वो लव जिहाद हो, चाहे वो लैंड जिहाद हो, चाहे वो किसी प्रकार का और भी जिहाद हो, ये करते हुए नजर आए। और जो आज जनसंख्या बढ़ रही है उसका मैं तो मुख्य कारण मानता हूँ किसको? कांग्रेस को। ये वही कांग्रेस है जो कहते हैं ना आज के डेट में रोजगार नहीं है। जब आपकी सरकार थी जब रोजगार किस प्रकार का था, जब आप रोहिंग्याओं को बुला के यहाँ रोजगार दिया करते थे। और मैं सवाल करता हूँ उस विपक्ष से जो विपक्ष कहता है कि मोदी सरकार ने मुस्लिमों के लिए कुछ करा नहीं और मुस्लिमों के लिए हमेशा उल्टा सोचा। अगर उल्टा सोचा तो आज भारत में जनसंख्या बढ़ी क्यों? अगर मोदी सरकार ने कहीं ना कहीं निशाना बनाया होता मुस्लिम पक्ष को तो ये तो आज घटनी चाहिए थी।
सवाल ये भी उठता है, असदुद्दीन ओवैसी कुछ दिन पहले एक बयान देते हैं कि जो मुस्लिम लोग हैं सेफ्टी का यूज ज्यादा करते हैं, तो इसके बावजूद संख्या बढ़ रही है, तो सवाल तो उठेगा ना, आखिर कैसे बढ़ रही है?
देखो मैं तो मानता हूँ ओवैसी कोई सुरक्षित वाली बात तो करता नहीं है। ओवैसी जो हमेशा देश तोड़ने की बात करता है। अगर देश तोड़, देश जोड़ने की बात अगर ओवैसी करता तो आज यहाँ का माहौल कुछ और होता। और ओवैसी को जो लोग गालियाँ देते हैं ना, वो गाली के लायक है। ओवैसी मैं तो नहीं मानता किसी प्रकार से किसी भी सुरक्षित बातों में ध्यान देता है। जो आज मैंने रिपोर्ट्स मैंने खुद देखी हैं, आपके चैनल के माध्यम से मैंने रिपोर्ट्स देखी थी, उसमें कहीं ना कहीं चिंता का विषय, ये विषय ठीक उसी प्रकार है जिस प्रकार से हमारे देश के अंदर एक कैंसर की बीमारी जिससे आज भी लोग निजात नहीं पा पाए, वैसे कितना भी इलाज आया हो लेकिन कैंसर का एक निश्चित इलाज नहीं आया है। उसी प्रकार से ये जनसंख्या हमारे लिए कहीं ना कहीं बहुत ही चिंता का विषय बनती नजर आ रही है।
आपको वजह क्या लग रहा है घटती जनसंख्या जो हिंदुओं की है, मुस्लिमों की जो संख्या बढ़ रही है, वजह क्या है, किन वजहों से ऐसा हो रहा है?
देखो मेरा मानना यह है, इस पर तो एक निश्चित तौर पर एक कानून आना चाहिए, जैसा कि बार बार देश के अंदर मांग उठी है कि निश्चित जनसंख्या नियंत्रण कानून, ये बहुत जरूरी है, क्योंकि चिंता का विषय यह है कि जनसंख्या जिस हिसाब से भारत देश में बढ़ रही है उसे अगर हम देखें तो इस प्रकार से इस पर अगर रोक नहीं लगी तो आगे चल के भारत में अभी तो मैं मानता हूँ कि जनसंख्या ही है, आगे भुखमरी भी इस जनसंख्या के कारण आ जाएगी।
एनआरसी आपको नहीं लग रहा आना चाहिए क्योंकि घुसपैठियों की भी तो आबादी बढ़ रही है धीरे धीरे वो भारत के नागरिक बनते जा रहे हैं।
एनआरसी का तो देखो हमने पूर्ण समर्थन पहले भी करा था और हम फिर करेंगे। कुछ आंदोलनकारी सड़कों पर फिर दोबारा बैठने की कोशिश करेंगे, लेकिन उन्हें भी हम समझाने की कोशिश करेंगे कि जिस हिसाब से आप बिना सोचे समझे इस देश के अंदर अपनी जनसंख्या को बढ़ाते जा रहे हो, आखिर आप चाहते हो क्या उस देश के अंदर? कहीं ना कहीं आप देखो ना, आप जनसंख्या बढ़ा के भुखमरी आप लाना चाहते हो, देश में महंगाई आप लाना चाहते हो। हम दो हमारे दो तो सबके दो, जो एक नारा किसी टाइम में चलाया था सुरेश चव्हाणके जी ने, उसी का मैं समर्थन करता हूँ।
पाकिस्तान बांग्लादेश में Hindu आबादी जो है आज समाप्ति के कगार पर है, वहीं भारत में जो है घट रहा है, उल्टा डायरेक्शन में जा रहा है। क्या कैसे
भैया मैं तो इसे इस प्रकार से देखता हूँ कि एक तरफ आप देखोगे पाकिस्तान में घटते Hindu, लेकिन उनके लिए वहाँ कुछ भी नहीं है, और भारत देश में बढ़ने के बावजूद इन्हें अलग से आरक्षण भी चाहिए, इन्हें मोदी का फ्री राशन चाहिए, और शाम होते होते जब मोदी का फ्री राशन ले लेते हैं उसके बाद कहते हैं मोदी ने महंगाई करा रखी है। बच्चे भी बीस तुम पैदा करोगे और उसके बाद मोदी पर आप आरोप लगाओगे। आप किस प्रकार से इस चीज को देख रहे हो? जनसंख्या को आप खुद सोचो ना कि आपको किस प्रकार रोक लगानी चाहिए।
अगर भारत को बचाना है तो जनसंख्या नियंत्रण कानून लाना पड़ेगा, ये आप भी मानते हैं। और जनसंख्या कानून जो है वो सिर्फ बीजेपी ही ला सकती है और कोई सरकार नहीं लाएगी। अब क्या है, अगर जनसंख्या कानून आएगा जिसके दो बच्चे से ज्यादा है, सरकारी नौकरी, सरकारी गवर्नमेंट फैसिलिटी टोटल बंद कर दो, समझ में आई। और दूसरी बात मैं आपको बताऊं कि मैं मोदी जी थोड़ी सी यहाँ गलती कर रहे हैं। मोदी जी को क्या करना चाहिए कि अरब का सारा कानून की कॉपी कर ले और अब अरब वाला कानून लागू कर दें कि अगर किसी ने दंगा किया, पत्थर मारे, उसकी नागरिकता खत्म, उसके बच्चों की नागरिकता खत्म, उसके टोटल जो वंश होगा उसकी नागरिकता खत्म, तो देश का कानून बहुत बढ़िया हो जाएगा।
नहीं, हमारा सवाल है जो हमने देखा है भारत में जो है मुस्लिमों की अब आबादी बढ़ती जा रही है, Hindu नीचे की ओर जा रहा है, कम हो रहा है। बहुत सारे दुनिया में ऐसे देश है जहाँ बहुसंख्यक है मुस्लिम, लेकिन वहाँ शांति नहीं है, अमन नहीं है, चैन नहीं है, आए दिन हिंसा की घटनाएं होती रहती है।
जब उन्नीस में भारत आजाद हुआ था, इंग्लैंड का जो परचम था वो उसके राज में कभी सूरज डूबता नहीं था, क्योंकि हर, हर जगह उसका ही राज था। अब जब जैसे हमारा देश आजाद हुआ ऐसे और देश में आजाद हुआ। उस टाइम मुस्लिम जो कंट्री थी वो सिर्फ सात थी उन्नीस में, आज सत्तावन देश हैं। फिर दूसरी बात, मैंने एक मुस्लिम को मारा, ये माना है कि मैंने मारा, मेरे पास मोटिव है कि भाई इसने गाय काट दी या ये मुस्लिम है, मैंने इसको मारा। मुस्लिम ने मुझे मारा, उसके पास मोटिव है ये Hindu है, पंडित है, मैं अजान कर रहा हूँ, ये घंटा बजा रहा है, उसने मुझे मारा, मोटिव है, बिल्कुल ठीक है, उसने मुझे मारा। लेकिन एक मुस्लिम ने एक मुस्लिम को मारा, वाई क्यों मारा? आप एक बताओ, इराक के अंदर कितना उपद्रव हुआ, क्यों मारा? पाकिस्तान के अंदर साढ़े तीन सौ बच्चे हलाक किए थे, आपको पता होगा। और एक मेरे घर में उस दिन खाना नहीं बना था, मेरी माता जी ने खाना नहीं खाया था। एक औरत उसके पूरे शरीर के कपड़ों में पैबंद लगे हुए थे, पैबंद मैंने थेगली लगी हुई थी। और एक भाई था, उसकी दो बहन थी, उसकी दोनों बहन इंग्लिश बोल रही थी और वो ये कहती हम आज तक स्कूल नहीं गए हैं, हमारा भाई हमें पढ़ाता था और उसको मार दिया कि ये डॉक्टर बनेगा। वो लोगों की बर्तन मजदूरी करती थी कि हम इसको पढ़ा के डॉक्टर बनाएंगे, इंजीनियर बनाएंगे, ये फिर हमारी परवरिश करेगा। आप बताओ, पाकिस्तान से पाकिस्तान का कोई दीन ईमान है? वो तो मुस्लिम होकर मुस्लिम को ही मार देता है, कहाँ दीन ईमान है?
बहुत बड़ी बात कही है, जो बहुसंख्यक जहाँ इनकी आबादी है, अपने ही कौम को तो मार रहे हैं, आपस में ही तो मार रहे हैं, कहाँ अमन चैन?
कहीं भी बता दो अमन चैन है, कहीं अमन चैन है?
अमन चैन तो है ही नहीं भाई। मैं आपको बताऊं, मुस्लिम ही मुस्लिम को मार रहा है, ये भी चिंता का विषय है ना। इनका कहना है ना कि हमारी कौम तो अमन शांति की बातें करती है, तो अमन शांति है कहाँ? आप खुद देखो ना, रमजान को पाक महीना कहते हैं, उसके बाद ही उत्तर प्रदेश में एक छोटे छोटे बच्चों को गला रेत दिया जाता है, फिर वो पाक महीना बचा कहाँ?
नहीं, मैं उसकी बात नहीं कर रहा। अरे नहीं, ये ईद के टाइम पर जब रमजान चल रहे थे, मैंने खुद Video देखा है बाहर के देश में, मुस्लिम कंट्री में। मेरी वाइफ को उल्टी हो गई, मेरा सारा थाली खराब हो गई। उसने टीवी पे देखा एक मुस्लिम ने और औरत को, बच्चों को ऐसे भून दिया जैसे गाजर मूली की तरह। मेरी वाइफ ने पूरा खाना पलट दिया उस तरह, मेरी सारी थाली खराब हो गई। हमारा दिल तो ऐसा है, समझे कि नहीं? आप एक बात बताओ, मुझे एक बताओ, एक जापान देश ऐसा है, अगर आपको पता होगा जापान देश में आज तक ये पता बम नहीं फटा, फटा है क्या? नहीं फटा। पता है क्यों नहीं फटा? बताओ क्यों नहीं फटा?
क्यों नहीं फटा?
क्योंकि वहां पर मुस्लिम नहीं है। अगर मैं वहां गया तो मेरे लिए कमरा दो सौ रुपये का, और मैं तुम्हारे घर भी ठहर सकता हूँ, किसी के घर भी ठहर सकता हूँ। लेकिन अगर मुसलमान गया तो उसके लिए कमरा बारह सौ रुपये का, और वो ठहर भी नहीं सकता, हर घंटे की रिपोर्ट देनी पड़ेगी जापान के अंदर। तो ये मुस्लिम कंट्री जो है, मुसलमान का माँ के पेट से गंदा पैदा होता है, अच्छा पैदा होता है। आज जो दूसरे देश के मुसलमान है, उन मुसलमानों को इतना गंदा गिरा दिया, इतना गंदा कर दिया, इतना गंदा कर दिया कि जो अच्छे मुसलमान है वो भी दुखी हैं उनसे। आपको मैं मुस्लिम कितना अच्छा है ये बता देता हूँ।
हाँ हाँ।
अब बस हाँ ना मैं उत्तर देना। अरे एक मिनट रुक जाओ, अरे रुक जाओ। मुस्लिम धर्म ऐसा है कि अगर मेरे भाई के पास बहुत गरीब है, इसके पास पूरे दिन में इसके परिवार में दस रोटी लगती हैं और कुल रोटी ये अर्जित कर पाता शाम को नौ। इसे रोटी की दस की जरूरत है लेकिन नौ, इसे रजाई गद्दे दो की जरूरत है लेकिन एक रजाई एक गद्दा सिकुड़ के रहता है। मुस्लिम धर्म ऐसा है कि अगर मेरे घर में रजाई नहीं है, गद्दा नहीं है, तो मुस्लिम धर्म पता है क्या करता है? वो अपना एक रजाई गद्दा, वो ये नहीं देखेगा कौन है, वो देखेगा पंडित है तो पंडित को दे देगा।
कहाँ से है सर? सर आप कहाँ से?
क्या ये अगर सुनो,
चांदनी चौक से।
चांदनी चौक से ही है।
हाँ या ना में उत्तर देना। मुस्लिम धर्म में ऐसा है कि अगर आप खाना खा रहे हो और आपके घर में खाना है या कम है अगर, तो तुम अपना खाने से कहने पहले अपने बराबर को पूछोगे। ये सही है गलत है?
ये भाई अपना घर बना रहा है और इसके घर बनने के बाद मेरे घर की धूप रुक जाएगी तो इसका हक ये बनता है, भाई साहब आपका भतीजा बड़ा हो गया, उसकी शादी कर रहा हूँ, घर बना रहा हूँ, आपकी अगर धूप रुकेगी परेशानी होगी, आपकी इजाजत है। ये इसके धर्म में तो ये छुरी कैसे मार सकता है? नहीं मार सकता।
हमारा सवाल यही है, दुनिया में बहुत सारे इस्लामिक देश है, लेकिन वहाँ इस्लाम ही खतरे में सुरक्षित नहीं है। आप भारत में सेफ़ फील कर रहे हैं,
भाई साहब अपने आप को देखो ना, बाहर कंट्री क्यों देख रहे हो, अपने आप को देखो। अगर आप सेफ हो, हम सेफ हैं तो सही है, ठीक है।
लेकिन बाहर के देशों में
बाहर में क्या हो रहा है उससे हमें क्या मतलब है।
जो धर्म पे कायम नहीं है वो मुसलमान नहीं है।
अरे पाँच सौ साल हमने वेट क्यों कर लिया अगर इतना अच्छा मुसलमान है?
अगर बीजेपी नहीं आई तो दो हज़ार उनतीस या अगले उसके बाद ये पूरी कंट्री मुस्लिम कंट्री हो जाएगी 100 परसेंट। इस वक्त ये कंपलसरी है, अगर इस वक्त बीजेपी नहीं आई तो इस देश का नाम भारत के नाम से, इस देश के मंदिर।
आप दस मुस्लिम लाओ पकड़ के, हमेशा हिंदू ही बुलाता है उन्हें, कभी देखा मुसलमान ने बुलाया हो? पाँच सौ साल तक हमने वेट क्यों कर लिया? देखो हिंदू मुस्लिम नहीं है, पहली बार भारत ने ब्रह्मोस मिसाइल एक्सपोर्ट की, अरे उसको तो रिकॉग्नाइज करो। सोलह राज्य के अंदर जो है हिंदू अल्पसंख्यक है, आप जाके देखो।
भारत में बढ़ती जनसंख्या क्या खतरा का विषय है, खतरा का संकेत?
विषय है, मैं आपको चांदनी चौक की घटना सुनाता हूँ। मैं यहीं काम करता हूँ एक एसोसिएशन में। कटरा नील के अंदर बहुत सारे अब हो गए मुस्लिम, छोटी सी बातों पे चक्कू निकल आते हैं। अगर इतना ही भाईचारा है तो चक्कू क्यों निकल आते हैं? सारे व्यापारी डरे हुए कटरा नील के अंदर, पूरी एसोसिएशन एक हो गई। ये सब ये जो बने हुए ना कि हिंदू मुस्लिम भाई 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 नहीं है, जो गाय को खाता हो वो भाई होगा। आपकी सारी बातें हमने मान ली कि भाई वो कह रहे किसने कह दिया सारे नहीं खाते?
सारा मुसलमान तो गाय नहीं खाता है।
कोई कोई होंगे एक परसेंट मान लो जो नहीं खाते, किसी की अलग से रोटी नहीं उतरती है जब तक वो मांस नहीं खाता हो। मुस्लिम की बात बता रहा हूँ, और मैं ये कोई हिंदू मुस्लिम नहीं कर रहा, आपने मुझसे पूछा मैंने बताया।
एक पॉइंट में बोलूँगा, इसी से आपको लग जाएगा कि क्या मुसलमान हम हिंदुओं के हितैषी है या नहीं है। खतरा का तो संकेत है भैया, जहाँ पे मुस्लिम ज्यादा हो जा रहे हैं, हम हिंदुओं का क्या हाल हो रहा है ये भी जाके देख लीजिएगा। कई ऐसे मुस्लिम बहुल क्षेत्र है जहाँ पे हिंदू अपने अ, मकान पे बोर्ड लगा दे रहे हैं कि भैया ये मकान बिकाऊ है, क्यों लिख रहे हैं? यानी उनको खतरा महसूस हो रहा है तभी तो लिख रहे हैं। और खतरा क्यों नहीं है? आप हर एक जगह पे हमारी बेटी बहू हमारे भाई इनका शिकार बन रहे हैं, तो खतरा नहीं तो क्या है? खतरा ही तो है भैया।
जहाँ आबादी ज़्यादा है वहाँ हिंदू सुरक्षित महसूस नहीं कर रहा है।
नहीं है। कर्नाटक केरल की बात कर लेते हैं, हनुमान चालीसा खाली बजाने पे पिटने लग जाते हैं मुसलमान, तो क्या वहाँ पे हमारे हिंदू भाई खतरे में नहीं है? क्योंकि वहाँ पे आबादी ज्यादा है मुस्लिमों की, इसलिए हमारे हिंदू भाई खतरे में है, ठीक है। और ये चीज जो है ये ऐसा अगर चलता रहा चलता रहा और बीजेपी की अगर सरकार नहीं आएगी तो एक दिन ऐसा होगा कि ये भी देश ईरान बन जाएगा। ये भी देश पहले पारसियों का देश था ना ईरान, आज मुस्लिमों का देश बन गया है, वैसा ये भी देश बन जाएगा अगर मोदी सरकार नहीं आई तो।